नमस्कार दोस्तों, Amit Thinks YouTube channel में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम एक HTML file को ब्राउज़र पे रन कर सकते हैं Visual Studio Code use करके। बहुत ही आसान है। सबसे पहले आपके पास Visual Studio Code होना चाहिए, हमने इस सिस्टम में इंस्टॉल कर लिया है। अगर आपने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जाइए, वहाँ पे हमने एक लिंक शेयर किया हुआ है जिससे आप आसानी से Visual Studio Code Windows 10 में इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद स्टार्ट पे जाइए, लिखिए Visual Studio Code, क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद ये ओपन हो गया। अब एक नई फाइल क्रिएट करते हैं। फाइल पे जाइए, न्यू फाइल क्लिक कीजिए, यहाँ पे HTML code डालिए। ये देखिए हमने HTML code डाला। ये हमारा HTML tag, ये हेड टैग के अंदर टाइटल, टाइटल ये हमारा माई HTML web page। फिर बॉडी टैग में हमने एक सैम्पल टेक्स्ट डाला, पैराग्राफ टैग के अंदर sample web page by Amit. अब क्या करना है, इसको सेव करना है। फाइल पे जाइए, सेव एज पे क्लिक कीजिए, डेस्कटॉप पे ही इसको रख दीजिए। चलो यहाँ पे लिख दीजिए, नाम डाल दीजिए फाइल का एग्जाम्पल, और यहाँ पे HTML select कर लीजिए। बस इसको सेव कर दीजिए। देखिए अब HTML में सेव हो गया, कोड भी हाईलाइट हो गया। मिनिमाइज कीजिए, ये देखिए हमारी फाइल आ गई example dot HTML। वापस जाइए, अब इसको रन करना है ब्राउज़र पे। ब्राउज़र के लिए एक्सटेंशन पे क्लिक कीजिए या फिर कंट्रोल शिफ्ट एक्स प्रेस कीजिए। यहाँ पे लिखिए ओपन इन ब्राउज़र। लिखते ही देखिए पहला वाला जो एक्सटेंशन आ गया है उस पर क्लिक कीजिए। और भी हैं बहुत सारे, आप किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद इंस्टॉल कर दीजिए इसको। अब ये एक्सटेंशन इंस्टॉल हो जाएगा। लिखा हुआ है this extension is enabled globally. अब इसको क्लोज करते हैं। क्लोज करने के बाद यहाँ पे जाइए एक्सप्लोरर पे। अब देखिए यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए, अंदर लिखा है ओपन इन डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र, सीधा डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र पे ऊपर हो जाएगा, या फिर अदर ब्राउज़र्स। सारे ब्राउज़र्स की लिस्ट चाहिए जो इस सिस्टम पे इंस्टॉल्ड है, तो ओपन इन अदर ब्राउज़र पे क्लिक कीजिए। ये क्लिक किया, सारे ब्राउज़र आ गए हमारे सिस्टम में जो जो इंस्टॉल्ड है। हम चलो हम क्रोम पे क्लिक करते हैं कोड रन करने के लिए। क्रोम पे क्लिक किया हमने, देखिए हमारा आउटपुट आ गया। इसका लिंक देख लीजिए, पाथ वही है डेस्कटॉप पे example dot H T M L। उसके अलावा इसका टाइटल भी वही है और आउटपुट भी वही है। तो देखिए हमने इस वीडियो में देखा कि कैसे हम आसानी से HTML file create कर सकते हैं Visual Studio Code में और उसको ब्राउज़र पे रन कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल Amit Thinks को Subscribe करना ना भूलें।